अक्सर मुझे एक क्वेश्चन मिलता है कि Forever Living business, Forever Living Products company क्या हमें join karna चाहिए या नहीं चाहिए, फॉरएवर लिविंग बिजनेस join karna सही है या नहीं है। सबसे पहला क्वेश्चन आपको अपने से पूछना चाहिए कि फॉरएवर लिविंग बिजनेस आपको join karna क्यों है। जैसे मैं बार बार बोल रहा हूँ, forever living products business ये एक बिजनेस है, ये कोई जॉब नहीं है। अगर आप इसको जॉब की तरह ट्रीट करते हैं, जॉब का मतलब काम होता है, राइट। अगर आप इसको सिर्फ काम की तरह ट्रीट करते हैं तो एक कमीशन बेस्ड जॉब है, ठीक है, उसको उस तरीके से कह सकते हैं। यहाँ पे सैलरी नहीं मिलती कि कोई फिक्स्ड अमाउंट आपको मिलेगा, कमीशन बेस्ड मतलब आपके परफॉर्मेंस बेस्ड पे यहाँ पे आपको इनकम आएगी। तो सबसे पहला क्वेश्चन कि आपका प्रोफेशन क्या है, आप करते क्या हो, ठीक है। अगर आप स्टूडेंट हो, ठीक है, किन चीजों को ध्यान में रखना जरूरी है। अगर आप स्टूडेंट हो तो आपको देखना है कि फॉरएवर बिजनेस स्टार्ट करने के लिए जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट लगता है, जो पांच हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट लगता है, तो ये एक फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट है, राइट। और इसके अगेंस्ट आपको प्रोडक्ट्स मिलते हैं। सबसे पहला चीज ये कि आप क्या फाइव थाउजेंड का रिस्क ले सकते हो कि अगर पांच हजार रुपए आपका बिजनेस आगे चल के आप नहीं कर पाए, ठीक है, कोई भी रीजन की वजह से, क्योंकि ऐसा कोई परफेक्ट बिजनेस दुनिया में है ही नहीं। आपको करके देखना होता है कि क्या आपके लिए वो राइट है या नहीं है, या फिर उससे पहले आप जब रिसर्च करते हो तब आपको समझ आता है। तो अगर आप स्टूडेंट हो तो सबसे पहला चीज, अगर पांच हजार रुपए आपके पास स्पेयर है जो आप इन्वेस्ट कर सकते हो, जिसके अगेंस्ट आपको प्रोडक्ट्स भी मिलेंगे, क्या आप ऐसे सोचो, देखो प्रोडक्ट्स को तो वापस सेल करके उसको कैश में कन्वर्ट किया जा सकता है, जो आपकी अपलाइन आपकी टीम आपको सिखाएगी। बट मैं आपसे बोल रहा हूं कि अगर मान लो ये पांच हजार रुपए से आप कुछ कमाते नहीं हो तो क्या आप ओके हो? ठीक है, सबसे पहला पॉइंट। दूसरा है टाइम मैनेजमेंट का इशू। बीइंग अ स्टूडेंट पढ़ाई में बहुत ज्यादा समय जाता है, राइट। तो क्या आप दिन का दो से तीन घंटा चार घंटा इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो? क्योंकि कुछ थोड़ा आपको सीखना भी पड़ेगा, आधा एक घंटा का सीखना का मतलब ट्रेनिंग का आपको समय रखना होगा, उसके बाद जो काम करना उसके लिए दो से तीन घंटे का इन्वेस्टमेंट लगेगा। तो क्या आप अपना टाइम मैनेज कर सकते हो? अच्छी बात यह है कि इसमें फ्लेक्सिबिलिटी है कि आप अपने हिसाब से काम को कर सकते हो, राइट। और इसको एक प्रोजेक्ट लेके चलना चाहिए स्टूडेंट्स को, जो कि यहाँ से एक अच्छा इनकम सोर्स बिल्ड किया जा सकता है, राइट। एंड तीसरा इंपॉर्टेंट चीज, किसी भी बिजनेस में और खासकर Network Marketing बिजनेस में, फॉरएवर बिजनेस में एक लर्निंग एंड रिजल्ट कर्व आता है, ठीक है, क्योंकि ये एक ऑफ ट्रैक करियर है, एक ऑफ ट्रैक काम है। नॉर्मली आपको मार्केट में देखने को नहीं मिलता है सही तरीके से करते हुए। जो आपको देखने को मिलेगा उसके लिए बहुत ज्यादा नेगेटिविटी है मार्केट में, राइट, कि यार बहुत ज्यादा कन्विंस करना पड़ता है, लोगों के पीछे पड़ना पड़ता है। बट आज 2024 में इस बिजनेस को करने का तरीका चेंज हो गया है। जिस तरीके से मैं करता हूँ, ना मैं किसी को कॉल करता हूँ, ना मैं किसी को कन्विंस करता हूँ, ना मैं किसी के पीछे पड़ता हूँ, ना अपने रिश्तेदारों, नोन्स, किसी को भी नहीं बोलता। मैं सिर्फ उनके साथ काम करता हूँ जो फॉरएवर के प्रोडक्ट्स यूज करने में इंटरेस्टेड हैं और जो फॉरएवर बिजनेस ज्वाइन करने में इंटरेस्टेड है वो सामने से खुद अप्रोच करते हैं। अगर इस तरीके से करते हो तो यहाँ पे क्या होता है, पहले चीजें आपको सीखनी पड़ती है, समय का इन्वेस्टमेंट लगता है और लर्निंग एंड रिजल्ट कर्व कि आप सीखते हो, इंप्लीमेंट करते हो, सीखते हो, इंप्लीमेंट करते हो, दो से तीन महीने का समय लग जाता है कि आप इस बिजनेस को समझ पाओ, काम करना शुरू करो, आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो। तो क्या आप उस कर्व के लिए वेट कर सकते हो? उतना पेशेंस है आपके अंदर, राइट? इस इसको देखिए, क्योंकि क्या होता है कि नॉर्मली जब मैं स्टूडेंट से बात करता हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट से मेरे को सीख- सुनने को ये मिलता है कि सर आज अगर मैं शुरू करूँ तो मुझे कब से इनकम आनी शुरू हो जाएगी और कितनी इनकम होगी। तो ये तो बहुत ही बेसिक चीज है जो आपको डे वन से समझना चाहिए कि बिजनेस है, बिजनेस में कोई सर्टेनिटी नहीं होता कि कितना इनकम आपको आ जाएगा। दूसरा चीज, कब से आपको प्रॉफिट आने लगेगा, कब से आपकी इनकम शुरू होगी, वो तब पता चलेगा जब आप काम करना शुरू करोगे। बात समझ रहे हैं? और मान लीजिए आपने अपना गोल शेयर किया, ठीक है, कि मेरे को महीने का बीस पच्चीस हजार रुपए कमाने हैं या तीस हजार रुपए कमाने हैं, तो जब आप काम करना शुरू करोगे ना, उसके बाद ही इस चीज का आंसर दिया जा सकता है कि आपको कितना समय लगेगा। हर किसी का अपना एक अलग जर्नी होता है, राइट? तो अगर आप स्टूडेंट हो, इन चीजों को ध्यान में रखते हुए अगर आप इंटरेस्टेड हो, इंटरेस्ट लग रहा है कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, राइट, कि मार्केटिंग, सेल्स, ये सब में सीखने में इंटरेस्ट है, ऑनलाइन काम करने में इंटरेस्ट है, कंटेंट क्रिएट कर सकती हूँ, मार्केटिंग कर सकती हूँ, अगर सब चीज में इंटरेस्ट है तो फॉरएवर आपके लिए अच्छा ऑप्शन है। देखिए, ये एक व्हीकल है आपके लिए पैसे कमाने के लिए। जरूरी नहीं है कि जिंदगी भर आप ये Network Marketing बिजनेस करें। आपने शुरुआत करी है, अभी आपको कोई और ऑप्शन नहीं मिल रहा, राइट, तो आप यहाँ से शुरू कर सकते हो। This can be a good start, जहाँ पे आप बहुत सारे स्किल्स सीखोगे जो कि आपको लाइफ में हर जगह काम आएगा, राइट, जहाँ के आप स्किल्स भी सीखोगे और पैसे भी कमाओगे। तो ये अगर स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर वो डिसाइड कर रहे हैं इन फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए, ठीक है, अभी आपका समय है चीजों को सीखने का, ठीक है, अभी तीन चार पांच साल का जो पीरियड है उसमें सीखिए। बट यहाँ पे अच्छा क्या है कि ये एक प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट है जहाँ पे अगर आप सीखते सीखते सही से काम करते हैं तो आपको इनकम भी अच्छी आती है। कुछ नहीं पता होता, क्योंकि फॉरएवर बिजनेस एक हमेशा एक पार्ट टाइम बिजनेस रहेगा, ठीक है। आगे चल के आप जॉब करो, आप कोई और काम करो, साइड बाय साइड ही चलता रहेगा। और जिस तरीके से मैं करता हूँ हंड्रेड परसेंट ऑनलाइन, जहाँ पे कुछ टूल्स यूज करके, कुछ सिस्टम्स यूज करके ट्वेंटी फोर सेवन मेरा काम चल रहा है, इसके साथ साथ मैं मल्टीपल और भी चीजें कर रहा हूँ। Getting my point? तो इस तरीके का माइंडसेट रख के अगर आप काम करेंगे तो forever business is a good business to start, right? क्योंकि अब नोशन चेंज हो रहा है, टेक्नोलॉजी के साथ काम करना ईजी हो रहा है, राइट? आप लोगों तक पहुंच सकते हो, राइट? आपको ज्यादा रिजेक्शन फेस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप सही तरीके से काम करोगे। अगर आप, अब एक और कैटेगरी के लोग होते हैं जो कि एक्स्ट्रा इनकम सोर्स के लिए join करना चाहते हैं, कुछ और काम करना चाहते हैं, उनके लाइफ में फॉरएवर बिजनेस आता है, वो होते हैं एम्प्लॉयज कैटेगरी के लोग जो कहीं और ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं, किसी को जॉब क्विट करना है या किसी को आ, एक एडिशनल इनकम स्ट्रीम चाहिए, तो उनको किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। कहीं ना कहीं जो चीज़ स्टूडेंट्स को ध्यान रखना है, कहीं ना कहीं इनको भी वही चीज़ ध्यान रखना है कि सबसे पहला चीज़ आपके एग्जिस्टिंग प्रोफेशन के साथ साथ आप ये कर सको। कोई भी अगर आपको गाइड कर रहे हैं कि आप अपना जॉब छोड़ दो, जॉब को छोड़ के इसमें फुल टाइम आ जाओ, तो वो गलत डिसीजन है। कभी जॉब नहीं छोड़ना, ठीक है। एटलीस्ट इनिशियल ईयर्स में जब तक आपको इसमें एक स्टेबिलिटी कंसिस्टेंसी नहीं नजर आती, फॉर सिक्स मंथ सेवन मंथ्स आपको दिख रहा है कि हाँ, तब जाके आप डिसीजन लेना। बट इनिशियली इमोशनल फूल बन के, इमोशनल होके कि हाँ, क्योंकि Network Marketing एक बार किसी को समझ आ जाता है ना, उसको लगता है कि इससे अच्छा बिजनेस दुनिया में है ही नहीं, है ना। तो इमोशनली डिसीजन नहीं लेना है जो एम्प्लॉयज हैं, जो जॉब में है। दूसरा चीज, क्या कितना फ्लेक्सिबिलिटी मिलता है, वीकेंड्स में काम करते हो या डेली बेसिस पे दो घंटा इन्वेस्ट करने के लिए रेडी हो, एक्स्ट्रा कितना समय दे सकते हो, आपके लिए भी टाइम मैनेजमेंट और फ्लेक्सिबिलिटी इंपॉर्टेंट है। ये देखना इंपॉर्टेंट है कि आप गवर्नमेंट जॉब में हो, प्राइवेट जॉब में हो, क्या आपके जॉब की टर्म्स एंड कंडीशंस हैं कि आप ऑनलाइन आके काम कर सकते हो। मान लो आपका जॉब, आप गवर्नमेंट जॉब में हो, आप फेस नहीं रिवील कर सकते, आप कंटेंट नहीं क्रिएट कर सकते, तो देखिए और कौन से तरीके हैं मार्केटिंग के जो आप सीख सकते हो, जो आपके अपलाइन आपको बताएंगे कि कैसे आप मार्केटिंग करो कि अच्छे क्वालिटी के लीड्स जनरेट कर पाओ। मतलब लो, वो लोग जो इंटरेस्टेड हैं, ठीक है, वो लोग जो आपके प्रोडक्ट्स खरीदने में इंटरेस्टेड हैं, वो लोग जो आपके बिजनेस में इंटरेस्टेड हैं, वो लोग जो आप पे ट्रस्ट करते हैं, कैसे मार्केटिंग करोगे, ठीक है, क्या सिस्टम है, ये चीज समझना इंपॉर्टेंट है जो जॉब में है। सिर्फ ऐसा नहीं सोचना है कि इसको आपने ज्वाइन कर लिया तो अगले महीने के पंद्रह तारीख से आपको इनकम आनी शुरू हो जाएगी। लॉजिकली सोचिए, ठीक है। मैं आपको कहता हूं कि बहुत सारे लोग बेवकूफ बन जाते हैं इस चक्कर में कि सर मैंने फॉरएवर join किया था, मुझे बोला गया था कि अगले महीने पंद्रह तारीख को इनकम आनी शुरू हो जाएगी, आपको पंद्रह हजार आ जाएगा, बीस हजार आ जाएगा, चालीस हजार आ जाएगा, पचास हजार आ जाएगा। मैं सिर्फ इतना पूछता हूं कि कौन से ऐसा, कौन सा ऐसा धंधा है जिसमें बिना काम करे पैसे आते हैं? ये वही बात हो गई ना, लालच के चक्कर में इंसान फंस जाता है, लॉजिकली नहीं सोचता कि बिना काम के पैसे कैसे आ सकते हैं, बिना प्रोडक्ट बेचे इनकम कैसे हो सकती है। बहुत लोग Network Marketing बिजनेस को समझते ही नहीं कि Network Marketing सिस्टम सिर्फ एक मार्केटिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है जो एक कंपनी अपनाती है अपने प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए। फॉरएवर भी एक कंपनी है जिसका एक ही इंटेंशन है, उसका प्रोडक्ट बिकना चाहिए। उस प्रोडक्ट को बेचने के लिए वो आपको डिस्ट्रीब्यूटर को हक देती है कि आप प्रोडक्ट बेचो, कमीशन अर्न करो, और आप ही को एक और अपॉर्चुनिटी दे रही है कि आप और लोगों की टीम बना सकते हो, उनको हेल्प कर सकते हो, वो भी बिजनेस स्टार्ट कर सके, वो भी प्रोडक्ट बेच सके। और सिंस आप ही सर्विस दे रहे हो उनको, तो आपको उनके एफर्ट का भी एक परसेंटेज ऑफ इनकम मिलता है जिसको बोलते हैं पैसिव इनकम।
बात समझ पा रहे हैं? तो अगर आप मार्केटिंग, सेल्स, ये सब चीज में आपका इंटरेस्ट है या सीखना चाहते हैं या ट्राई करना चाहते हैं, क्योंकि बिना कोई चीज ट्राई करे नहीं समझ आएगा, राइट? लेडीज, लेडीज और फीमेल्स जो हैं वो भी फॉरएवर बिजनेस ज्वाइन कर सकती हैं। अब उनके मन में जो क्वेश्चन है कि क्या इसको join karna sahi है नहीं है, सबसे पहला चीज तो देखिए इंडस्ट्री में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सौ साल से ज्यादा हो गए, कंपनी 46 इयर्स हो गए, इंडिया के अंदर भी 20-25 साल हो गए, राइट? तो कंपनी में और इंडस्ट्री में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस काम करने के तरीके में प्रॉब्लम है। जहां पे भी लोगों के साथ कोई फ्रॉड हो रहा है ना, कोई इंसान कर रहा है, और वो तभी कर पा रहा है क्योंकि आपको उतनी अवेयरनेस नहीं है, आप लॉजिकली नहीं सोच रहे। कोई भी चीज करने से पहले आप ये नहीं पूछ रहे हैं कि काम क्या है, कि प्रोडक्ट बेचना है, प्रोडक्ट अगर बेचना है तो लोग कस्टमर कैसे मिलेंगे, बिजनेस में ज्वाइनिंग्स करानी है तो लोग कहाँ से मिलेंगे जो मेरी टीम में ज्वाइन करें। आपका सोशल सर्कल नहीं है आज के टाइम पे, कोई अवेलेबल नहीं है आपकी बात सुनने के लिए। Network marketing, forever living business, कोई आप किसी के लाइफ में पहले इंसान नहीं होने वाले जो आप उसको ये बिजनेस बताओगे। I hope आप मेरा पॉइंट समझ पा रहे हैं। तो क्वेश्चंस कीजिए, समझिए काम क्या है, उसके बाद डिसीजन लीजिए। तो फॉरएवर बिजनेस join karna sahi है या नहीं है, ये एक चीज पे डिपेंड करता है कि आपका गोल क्या है, क्यों join karna है बिजनेस, क्या बिजनेस join karna है कि जॉब join karna है, ये पहले फिक्स कीजिए। बिजनेस करना है तो कोई और बिजनेस दिमाग में है, या एक ऐसा बिजनेस करना है जो कि करना ईजी है, स्टार्ट करना ईजी है। बिजनेस के साथ बिजनेस वाले एक्सपेक्टेशन ही लेके आइए। डे वन से इनकम नहीं होगी, सीखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, ट्राई करना पड़ेगा, फिर इनकम आना शुरू होगा। किसी भी इंसान को जो आप देख लो, आपके घर में कोई बिजनेस करता है तो उनसे पूछे कि जब आप बिजनेस स्टार्ट किए कितने टाइम बाद आप प्रॉफिटेबल थे। बात समझ? जॉब करोगे तो आपको नेक्स्ट मंथ सैलरी मिल जाएगी, अगर जॉब मेंटालिटी है तो फॉरएवर मत करो। बट अगर आप इसको समय दे सकते हो तो एक long term sustainable income stream आप बना सकते हो। बट इसमें थोड़ा समय लगेगा, तीन चार पांच महीने का समय लगेगा, जो समय ऐसे भी जाएगा। बट क्या है कि जो चीजें आप जॉब में पांच साल में सीखते हैं, यहाँ पे एक साल में सीखोगे। जो इनकम आपको जॉब में पांच साल में होगी, वहां पे यहाँ पे एक साल में हो सकती है, क्योंकि कोई अपर लिमिट नहीं है। सब आपके परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है, आपके डेडिकेशन पे डिपेंड करता है, आप कितने फोकस्ड हो उस चीज पे डिपेंड करता है। और काम करने का तरीका सही होना चाहिए। अगर आप सिर्फ लोगों को बेवकूफ बना रहे हो, गलत इन्फॉर्मेशन दे के आप बस कोशिश कर रहे हो कि वो join कर ले, टू सीसी कर ले, फिर उनको बोल रहे हो कि ऐसे ऐसे करो, उनको समझ ही नहीं आ रहा कि काम क्या करना है। आप उनको बता ही नहीं रहे हो कि फोर सीसी एक्टिव होना कितना इंपॉर्टेंट है, कैसे होना है, एक सीसी अपने आईडी पे कैसे करना है, तीन सीसी की ज्वाइनिंग कैसे करानी है, टीम को कैसे संभालना है, कोई कुछ बता ही नहीं रहा है। बस सोच रहे हैं कि कैसे भी करके कोई इंसान फंस जाए और टू सीसी करा ले उसको। नहीं, आपको बताना पड़ेगा क्लियरली कि बिजनेस क्या है, Network Marketing सिस्टम क्या है, फॉरएवर बिजनेस क्या है, इसको करने का तरीका क्या है। उसके बाद एक इंसान डिसीजन ले तो वो बिजनेस में लंबे समय के लिए रहता है। वरना जो बोलते हैं ना कि लोग जल्दी आते हैं इस बिजनेस में, जल्दी निकल भी जाते हैं, वो इसीलिए गलत एक्सपेक्टेशन के साथ आ रहे हैं, ओवरनाइट पैसा कमाने के लिए आ रहे हैं, उनको क्लैरिटी नहीं दी जा रही कि काम एग्जैक्टली करना क्या है, तो कंफ्यूज होकर जब वो पैसा नहीं कमा पाते तो ऑब्वियसली वो इंडस्ट्री छोड़ेंगे।
बट अगर आप राइट एक्सपेक्टेशन के साथ किसी को अपने बिजनेस में लेके आते हो और उसको सही तरीका सिखाते हो कि सही एक्सपेक्टेशन भी सेट करते हो कि कितना समय लगेगा, क्या करना पड़ेगा, तब जाके वो इंसान टिकता है। आपको पता है कि इंजीनियरिंग करने से पहले चार साल का समय लगेगा, डिफाइंड है, मिनिमम चार साल का लगेगा। किसी ने कुछ ड्रॉप आउट किया या फिर फेल हुआ तो उसको ज्यादा समय भी लग सकता है। कोई भी चीज करने का पहले से एक सेट फॉर्मूला होता है। बिजनेस में नहीं होता कि कोई सेट फॉर्मूला है कि आपका काम चलेगा चलेगा, बट मिनिमम इतना तो एक्सपीरियंस हो जाता है लोगों को कि अगर आप सही तरीके से करें तो तीन छह पांच महीने का समय लगेगा, और वो देना चाहिए। क्योंकि जब तक आपको अपने बिजनेस के बारे में नहीं पता, आपको नहीं पता सेल्स कैसे होगा, मार्केटिंग कैसे होगा, लोगों से बात कैसे करनी है, कम्युनिकेट कैसे करना है, कंटेंट कैसे क्रिएट करना है, बिजनेस बताना कैसे है, क्लोजिंग कैसे करना है, ये सारी चीजें नहीं समझोगे, अपने ही बिजनेस, अपनी ही कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, मार्केटिंग प्लान कुछ नहीं पता, कंपनी कब शुरू हुई थी, कौन मैनेजमेंट में, कुछ भी नहीं पता, कौन से प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट के बारे में नॉलेज भी नहीं है, तो आप कहाँ से काम कर पाओगे? Getting my point? तो फॉरएवर बिजनेस ज्वाइन करना हमेशा सही है। बस ज्वाइन करने से पहले थोड़ा सा दिमाग को खुला रखिए, क्वेश्चंस पूछिए, समझिए, फिर डिसीजन लीजिए, क्योंकि कंपनी या इंडस्ट्री में कोई प्रॉब्लम नहीं है। जिस भी कंट्री में गई कंपनी कभी भी वापस नहीं आई या कोई लीगल इशू नहीं हुआ, क्योंकि सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो कर रही हैं। बहुत लोगों के साथ गलत होता है इस कंपनी में, क्योंकि कुछ गलत लोग हैं जो गलत तरीके से काम कर रहे हैं, सिर्फ लोगों को कॉल कर करके इन्वाइट कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि टू सी सी कर लो, टू सी सी कर लो, और आगे भी बस टू सी सी कराना, खुलेआम बोलते हैं कि प्रोडक्ट सेल का कोई काम नहीं है। Network Marketing या फॉरएवर बिजनेस प्रोडक्ट सेल्स के लिए ही बना था। फॉरएवर का एक ही इंटेंशन है, उसका प्रोडक्ट बिकना चाहिए, उसके पास क्या और बेचने के लिए, उस प्रोडक्ट को बेचने के लिए उन्होंने पूरा एक सिस्टम बनाया जिस सिस्टम के पार्ट हम हैं। बट अगर हमें यहाँ अपॉर्चुनिटी मिल रहा है कि हम एक बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं घर बैठे 170 कंट्रीज में, तो हमें सीखना पड़ेगा कि जो प्रोडक्ट्स हैं उनको हम कैसे बेचें, कैसे प्रमोट करें। एक लेवल पे कंपनी से ट्रेनिंग मिल रही है, बट उसके बाद हमें सीखना पड़ेगा कि सिस्टम क्या है, कैसे लोग पहले हमें ज्वाइन कर ले फिर हम उनसे बात करें, राइट। वो लोग जो फॉरएवर के प्रोडक्ट्स खरीदना चाहते हैं कि हेलो विक्रम सर मुझे फॉरएवर का आर्टिक सी चाहिए, एलोवेरा जेल चाहिए, आई विजन चाहिए, कैसे मैसेज करें वो? वो लोग हाय विक्रम मुझे फॉरएवर join karna है, ये मैसेज कैसे आए कि आप उठ के देखते हो कि अच्छा आज किसी ने ज्वाइन कर लिया, फिर आप उनसे बात करो कि अच्छा हाँ बताइए क्यों ज्वाइन किया आपने। तो आपको एक कंसल्टेंट की तरह काम करना है, ठीक है। I hope आपको क्लैरिटी मिला होगा कि फॉरएवर बिजनेस join karna चाहिए नहीं करना चाहिए। It totally depends on you. ये सारी चीजें अगर आपको समझ में आई तो ज्वाइन कीजिए, बट अगर लगता है कि ये सारी चीजें आप नहीं कर पाओगे और आप ट्राई भी नहीं करना चाहते तो मत कीजिए अपना टाइम वेस्ट, कुछ और देखिए।
आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मैं ये नहीं देखता कि वीडियो कितना लंबा हुआ, मेरे अंदर जितने भी इमोशंस होते हैं मैं चाहता हूँ कि एक्सप्रेस करूँ, उसको आपको समझा पाऊँ कि कोई भी आप गलत डिसीजन ना लें अपने लाइफ को लेके, करियर को लेके, चाहे आप स्टूडेंट हो, आप एम्प्लॉय हो, आप कोई फीमेल हो, राइट, या कोई मेल हो, कोई भी हो, राइट। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस देखिए। मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियोस बनाता हूँ forever specific, network marketing, automation specific, right. और मैं अगर आप फॉरएवर बिजनेस join karna चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में सबसे पहला लिंक है, उस पर क्लिक करके आप फ्री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, उसमें कोई पैसे नहीं लगते। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि काम मैं कैसे करता हूं, अगर समझ आए तो करना। दूसरा बात यहाँ पे कि अगर आपको मुझसे कंसल्ट करना है तो आप एक वन टू वन मीटिंग भी बुक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है कि आप मेरे से पर्सनली बात करना चाहते हैं, या फिर WhatsApp लिंक भी है, उस पर क्लिक करके मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं कि network marketing automation, forever business को कैसे ऑटोमेट करें, सही तरीके से कैसे करें, ये सिस्टम सीखना चाहते हैं, उस केस में भी आप मुझे कॉल या मैसेज कर सकते हैं, जो नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मैं आपको डेफिनेटली हेल्प करूंगा। अगर आप ऑलरेडी फॉरएवर बिजनेस में हैं तो भी मैं आपको हेल्प करूंगा कि कैसे आप इसको कर सकते हो, ठीक है। और सिंस ये मैं सर्विस दे रहा हूँ, ठीक है, ये मैं बता रहा हूँ, आपको हेल्प कर रहा हूँ, तो उसके लिए एक नॉमिनल सा फीस मैं चार्ज करता हूँ, क्योंकि मैं Network Marketing Automation एक्सपर्ट हूँ, इंडस्ट्री में सारे लोगों को हेल्प करता हूँ, ठीक है। तो thank you for watching this video. I will see in the next video. Subscribe to this channel. Thank you so much.